एक युवा पढ़ लिख कर जब ये देखता है कि उसके बराबर का एक विद्यार्थी, उसका सहपाठी किसी मल्टीनेशनल कंपनी में जाकर के इतना पैकेज कमाता है, लेकिन दूसरी ओर वही अगर चाहता है कि मैं खेती को जो अपने परंपरागत तरीके हैं या पूर्वजों की देन अगर उसको अपनाता है, तो वो तो एक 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 समय के बाद तुलना करेगा अपने सहपाठियों से, लेकिन वो उसको उस उस लेवल तक नहीं पाता।
हाँ।
जो एक एमएनसी में काम करता है उसकी पैकेज बहुत अच्छा होगा, हो सकता है करोड़ों में भी कमाता हो, लेकिन ये जो खेती कर रहा है इस ये ये इसी प्रकार स्थिति में रहेगा।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
तब उसके आत्मग्लानि में बड़ा उसको आत्मग्लानि महसूस हो।
गौतम गौतम जी, ये सवाल तो हमारे सामने भी आया था, क्योंकि जब हम लोग खेती से जुटे और हम लोग रसायन मुक्त खेती के नाना प्रकार के प्रयोग करेंगे, जैविक खेती और प्राकृतिक खेती की बात तो देश में बाद में शुरू हुई, हम तो पहले से ही इस इन सब प्रयोगों में थे।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो बड़ा सवाल यही था कि हम कुछ भी करें पर पैसा क्या आएगा।
हम्म। हम्म।
तो उस समय एक बार हम अपने मन को समझाते थे कि लागत कम खर्च, लागत खर्च कम हो जाएगा तो उससे भी हमारी कुछ आमदनी बढ़ेगी।
हम्म। बचत होगी।
लेकिन मैंने देखा कि समाज गति के लिए इससे कोई किसान का चारा चलने वाला नहीं है। ये तो अपने मन का एक आश्वासन है, क्योंकि लागत खर्च थोड़ा सा कम होता है, लेकिन मेरी जो लुटाई है, मेरी जो उत्पादन का जो पैसा मुझे नहीं मिला, वो तो गंभीर संकट तो वो था।
हम्म। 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 हम्म।
तो एक दिन खेत में काम करते हुए हमारे मन में ये विचार खड़ा हुआ कि आखिर खेती में पैसा है ही नहीं,
हम्म।
या है तो फिर कैस कैसा है।
हम्म।
तो मैं उस घटना को आज भी याद करके आपको बताता हूँ। मेरे ध्यान में केवल छोटी सी बात गई कि एक दाने से अनेक दाने पैदा करने वाला किसान कर्जदार कैसे हो गया।
हम्म।
और इसकी जब समीक्षा हमने की तो हमने पूरे अर्थशास्त्र को बहुत बारीकी से देखने की कोशिश की। वैसे तो मैं किसान हूँ, खेत में ही काम करता हूँ, लेकिन माता-पिता के सौभाग्य से, उनके पुण्य से अच्छी शिक्षा पाने के बाद में एनालिसिस करने का तरीका अच्छा हो गया। तो मैंने देखा गौतम जी के एक किलो गेहूं से दलिया, आटा, सूजी, मैदा बनाने वाली कंपनी वो करोड़ों का कारोबार करने लगी।
हम्म। टर्नओवर उसका बढ़ गया।
जबकि मैंने उसके हर पहलू को देखा तो मैंने देखा कि एक किलो गेहूं मशीन में डालता हूं तो मशीन में भी घिसाई होती है, ऊर्जा भी खर्च होती है, लेबर का भी खर्च होता है, और दलिया भी 950 ग्राम ही मिलता है, एक किलो नहीं मिलेगा।
हम्म। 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 हम्म।
विज्ञापन भी खर्च होता है, लाइसेंस पर भी खर्च होता है, पैकेजिंग पर भी खर्च होता है, ट्रांसपोर्टेशन पर भी खर्च होता है, मार्केटिंग पर भी खर्च होता है। अब सब जगह खर्च है, सब जगह नुकसान है, लेकिन कंपनी का कारोबार फायदे में है।
हम्म।
फिर मैंने अपने से पूछा कि मैं खेत में एक किलो गेहूं डालता हूं और सौ किलो निकलता है,
हम्म। हम्म।
तो मैंने सवाल अपने से पूछा कि एक किलो गेहूं से सौ किलो पैदा करने वाला तो मैं कर्जदार क्यों हूं और एक किलो गेहूं का 950 ग्राम दलिया बनाने वाला मालदार क्यों है?
क्या बात।
इसका मतलब क्या था? इसका मतलब सीधा सा उत्तर निकल कर आया कि उनके पास कीमत तय करने का अधिकार है, मेरे पास कीमत तय करने का अधिकार नहीं है।
हम्म। नहीं।
और उस दिन से गौतम जी हमने खेती का स्वरूप बदल दिया और हमने कहा कि अब खेती किसानी के जरिए नहीं करेंगे, अब खेती को व्यवसाय के रूप में करेंगे। और यदि खेती को व्यवसाय के रूप में इस देश का नौजवान स्वीकार लेगा तो मैं उनको विश्वास दिलाता हूं, खेती से ज़्यादा मुनाफे का कोई बिजनेस नहीं है।
हम्म।
और अब हम खुलकर बोलते हैं कि हमको अपना दृष्टिकोण चेंज करना है, बिजनेस फॉर प्रॉफिट नहीं करना है, बिजनेस फॉर प्रॉस्पेरिटी करना है।
हम्म। प्रॉस्पेरिटी।
अर्थात समृद्धि का जो सिद्धांत है, आप देख रहे हैं कि यशस्वी प्रधानमंत्री जी के मन से जो संकल्प संकल्पनाएं निकलती हैं।
हम्म।
एक मैं सुंदर बात कहूंगा, लंबे समय के बाद में देश को एक यशस्वी प्रधानमंत्री मिला। किसानों की आमदनी बढ़ने की चिंता जो उस व्यक्तित्व के अंदर हमने देखी, वो संवेदना है, और उस पर एक आवाज उठने लगी।
हम्म।
आत्मनिर्भर भारत की संकल्पना, ग्राम स्वावलंबन की संकल्पना, किसानों का सशक्तिकरण, किसानों की आमदनी बढ़ाए जाना,
हम्म।
ये जो चीजें थी ये हमारे मन को भी झकझोरने लगी।
हम्म।
क्योंकि जब चीजें राष्ट्रीय संकल्पना में उभरती हैं तो उनका संदेश पूरी दुनिया को जाता है,
हम्म। जाता और सारी मशीनरी फिर काम करने लगती है उधर।
मशीनरी काम करती है और देश की एक नई चेतना जगती है।
हम्म। चेतना।
और वो जो चेतना जगी और उस तरीके के जो मनोबल हम, हम लोगों को मिला, तो मैंने देखा कि हमारे सोचने का तरीका, हम जैविक खेती में प्रयास तो हमने 2004 के बाद भी कर दिया था, लेकिन जैविक खेती का जो स्वरूप उभरा है वो 2015 में उभरा है।
हम्म। हम्म। हम्म।
और 2015 में उभरने के साथ साथ जब आप देखेंगे गौर से, तो जैविक खेती को लेकर अंतर्राष्ट्रीय मानक क्या होंगे और हमारे मानकों, हमारे मानक दुनिया में सबसे अभूतपूर्व कैसे होंगे।
हम्म। हम्म।
आपको मैं बताना चाहूँगा कि भारत में पार्टिसिपेटरी गारंटी सिस्टम का जो, जो कल्पना है पीजीएस की, वो आज की हालत में भी दुनिया में सबसे श्रेष्ठ है।
पीजीएस। हम्म। यूनिक। बिल्कुल।
अभी अधूरी है, अभी हम और भी उसमें प्रयास कर रहे हैं कि उसको कैसे रिलेशन बेस करें, उसको हम कैसे मनुष्य को केंद्र में कैसे लेकर आएं, क्योंकि उसका मूल आधार तो विश्वास ही है।
हम्म। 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 विश्वास मिल करके बिल्कुल।
और विश्व, विश्वास और विश्वास का स्रोत क्या होगा, हम उसमें उसको डिफाइन करें।
हम्म।
लेकिन ये बात माननी पड़ेगी कि भारत में किस तरीके की सोचने वाले लोग हैं कि जिन्होंने अंतर्राष्ट्रीय मानकों को ध्यान में रखते हुए, जब हमारा इंटरनल कंट्रोल सिस्टम कहीं कमज़ोर था, अंतर्राष्ट्रीय बाजार के मानक हमारे कहीं कमज़ोर थे, हमने तब पीजीएस इंडिया ऑर्गेनिक सर्टिफिकेशन को लागू किया और पूरी दुनिया में समूह आधारित निःशुल्क, ये ये राष्ट्र का एक बड़ा तप है।
हम्म। ये एक बहुत बड़ी बात है।
मतलब एक जगह कंपनियां पैसे लेकर सर्टिफिकेशन कर रही थी और वहीं सरकार ने एक नई प्रक्रिया लागू की और बताया कि अब किसान अपने मोबाइल पर भी सर्टिफिकेशन कर सकते हैं और निःशुल्क कर सकते हैं।
हम्म।
लेकिन दुर्भाग्य क्या है कि हम 2015 से 14 से कहाँ पहुँच गए, आज 24 तक।
हम्म। चौबीस।
आज तक भी मेरे किसान साथियों को पता नहीं है कि भारत में जैविक खेती के प्रमाणीकरण का एक अंतर्राष्ट्रीय मानक भी है और जो और जो इतना सरल है कि जिसको किसान समझ सकते हैं और उससे हम अंतर्राष्ट्रीय मानकों को बहुत बेहतर तरीके से पूरा कर सकते हैं।
और ये सरल है, सरल है। हम्म हम्म।
और कल को किसान फार्मर प्रोड्यूसर कंपनी के जरिए यदि खेती को स्वीकार लें, ऑर्गेनिक फार्मिंग को स्वीकार लें, प्राकृतिक खेती को स्वीकार लें, नाम कुछ भी रखिए, क्योंकि नाम के अंदर जो विरोधाभास होता है इस पर भी चर्चा होनी।
हम्म। थोड़ा।